Everyone, myself Dr. Bharat Singh Meena from Government College Kota. आज हम Oxidation and Reduction के अंतर्गत जो पढ़ेंगे वो हमारा टॉपिक है तत्वों का निष्कर्षण या कहें एक्सट्रैक्शन ऑफ एलिमेंट्स। तो एक्सट्रैक्शन ऑफ एलिमेंट किस प्रकार से किया जाता है उसकी कुछ डिफरेंट मेथड्स हैं, उनका हम क्रम से डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि तत्वों के निष्कर्षण में जो विधियां हैं उनका किस प्रकार से प्रयोग किया जाता है और उन तत्वों के निष्कर्षण की विभिन्न विधियों को हम क्रम से डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहला है कि मुक्त अवस्था में जो एलिमेंट्स पाए जाते हैं उनको हम यांत्रिकी पृथक्करण करवाते हैं और कई एलिमेंट जो इनर्ट होने के कारण नेचर में फ्री स्टेट में पाए जाते हैं, जिन्हें हम यांत्रिक मेथड द्वारा उनकी इम्प्योरिटीज या कंटामिनेंट्स से अलग कर लेते हैं या सेपरेट कर लेते हैं। उदाहरण के तौर पर आप देखें, जैसे आपका सोना है, पैलेडियम है, प्लेटिनम है, हीरा है, सल्फर है, नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन, आर्गन एक्सेट्रा आदि नेचर में फ्री अवस्था में पाए जाने वाले एलिमेंट हैं। तो उनको हम किसके द्वारा पृथक करते हैं? यांत्रिकी मेथड के द्वारा। सेकंड है कि कुछ एलिमेंट के जो, जो यौगिक हैं वो ऊष्मा के प्रति कैसे होते हैं? अनस्टेबल होते हैं। ऐसे एलिमेंट्स को उनके कंपाउंड्स के थर्मल डिकम्पोजिशन द्वारा प्राप्त किया जाता है। उदाहरण के तौर पर हम देखें sodium as, azide N A N three, धात्विक कार्बोनिल है, सिल्वर कार्बोनेट है, परऑक्साइड है, पोटेशियम क्लोरेट है एटसेट्रा। यौगिक को हम क्या करते हैं? गर्म करने पर एक शुद्ध एलिमेंट मुक्त करते हैं। थर्ड है displacement of one element by another, या कहें एक तत्व का किसी अन्य तत्व द्वारा विस्थापन। यह विधि रेडॉक्स विभवों की वैल्यू पर, वैल्यूज पर बेस्ड है और थ्योरेटिकल रूप से जो इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज है, जो तत्व ऊपर हैं वह अपने से नीचे सिचुएटेड एलिमेंट्स के आयन को उनके विलयन से फ्री कर देते हैं। लेकिन क्या होता है कि इसके लिए हमें कुछ बातों का ध्यान रखना आवश्यक है, जिसमें दो महत्वपूर्ण बातें हैं। पहला है वह तत्व वाटर से रिएक्शन नहीं करता हो, ऐसा एलिमेंट हो जो वाटर से रिएक्शन नहीं करता हो। सेकंड महत्वपूर्ण जो ध्यान रखने वाली बात है वो है एक सस्ते तत्व की मदद से महंगे तत्व को प्राप्त किया जाए। तो ये दो बातों को ध्यान रखना आवश्यक है, एक एलिमेंट का किसी अन्य एलिमेंट द्वारा विस्थापन करने में। और इस मेथड द्वारा जो तत्वों के निर्माण के कुछ मेन एग्जाम्पल्स हैं, उनमें पहला है जिन कॉपर अयस्कों में सी यू एस की अत्यंत कम मात्रा होती है उन्हें खुली हवा में छोड़ दिया जाता है और वो क्या करते हैं कि जो एयर की प्रेजेंस है उसमें गर्मी व बरसात में रहने पर इसका परिवर्तन हो जाता है, किसमें, सी यू एस ओ फोर में। और यह जो कॉपर सल्फेट है C U S O four विलयन में क्या करेगा, लोहे की छीलन डालने पर तांबा मुक्त करता है। देखिए C U two plus plus विलयन अवस्था में तो कैसा है, सी यू टू प्लस है, और अगर इसमें हमने लोहे की एफ ई की छीलन डाली तो क्या, क्या मुक्त करा इसने, तांबा सी यू, और ये एफ ई था वो एफ ई टू प्लस में परिवर्तित हो गया। इसी प्रकार से इसकी सेकंड मेथड देखें, जिन अयस्कों में थोड़ी मात्रा में कैडमियम भी होती है उनके लिए का, क्या करते हैं कि जिंक के एक्सट्रैक्शन में जेड एन एस ओ four का विद्युत अपघटन करवाया जाता है और Z N S O four के साथ कुछ मात्रा में कैडमी, कैडमियम सल्फेट की भी होती है और पर्याप्त समय तक हम क्या करते हैं उसका विद्युत विश्लेषण के बाद बचे हुए विलयन में कैडमियम सल्फेट की कंसंट्रेशन काफ़ी बढ़ जाती है। अब इस विलयन में यदि कुछ मात्रा में हम क्या डाल दें, जिंक मेटल डाल दी जाए तो क्या होगा, आपका कौन सा मेटल फ्री हो जाएगा, कैडमियम फ्री हो जाती है, क्योंकि जो स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज है उसमें जिंक धातु कैडमियम से ऊपर है। अब आप देखें जेड एन प्लस कैडमियम तो क्या होगा, यहाँ जेड एन टू प्लस बन गया और ये कैडमियम फ्री हो गया है। विलयन में आपने देखा कि जो Z N two plus ion था वो विद्युत विश्लेषण द्वारा जिंक मेटल में पुनः प्राप्त कर लिया जाता है। और थर्ड है इसका कि जो समुद्री वाटर है उसमें कुछ ब्रोमाइड्स आयन भी होते हैं और स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में क्लोरीन ब्रोमीन से ऊपर है, तो क्या होगा, ब्रोमाइड आयनों को ब्रोमीन के रूप में विलयन से मुक्त कर देती है। देखिए ये ब्रोमाइड आयन है, ये सी एल टू है क्लोरीन, तो ये क्या हुआ, ब्रोमीन के रूप में मुक्त कर दिया और सी एल माइनस के रूप में आ गए। चौथा है कि जो high temperature chemical reduction methods हैं, इसमें क्या होता है कि इन मेथड्स में कई एलिमेंट का एक्सट्रैक्शन कराया जा सकता है। और यहाँ पर क्या करते हैं, जो फर्नेंस होती है उसमें हाई टेम्परेचर पर जो कंपाउंड्स को क्या करते हैं, जो उपयुक्त अपचायक के साथ गर्म किया जाता है। हम देखते हैं कि यहाँ कुछ प्रमुख अपचायकों का उल्लेख किया गया है। उसमें देखें आप कार्बन द्वारा अपचयन, आप देखें F E two O three plus C, और यहाँ पर जो फर्नेंस काम में ले रहे हैं वो वात्या फर्नेंस है, और यहाँ पर ये F E plus C O का निर्माण हुआ। इसी प्रकार से Z N O plus C और 1200 टेम्परेचर पर आप देखेंगे जेड एन फ्री हुआ प्लस सी ओ का निर्माण हुआ। इसी प्रकार से यहाँ पर अन्य भट्टियों के द्वारा भी अन्य एलिमेंट्स का एक्सट्रैक्शन होता है। सेकंड देखिए, इसी में अन्य धातुओं द्वारा अपचयन, कार्बन के अलावा यदि कार्बन द्वारा अपचयन कराने में ज़्यादा टेम्परेचर की आवश्यकता हो, जो क्या होगा कि आपका प्रैक्टिकली अपने अनुकूल नहीं हो, तो किसी विद्युत धनात्मक धातु जैसे एल्यूमिनियम है, मैग्नीशियम है आदि द्वारा अपचयन कराया जाता है। ये विद्युत धनात्मक धातु हैं। अपचयन में एल्यूमिनियम धातु का ऑक्सीकरण किस में होता है, A L two O three में हो जाता है। और इसमें क्या होगा, जो अत्यधिक मात्रा में एनर्जी मुक्त होगी, कितनी, 1675 किलोजूल प्रति मोल। और ये आपके थर्माइट प्रोसेस का बेसिकली प्रोसेस का बेस भी है। या देखिए इस प्रकार से रिएक्शन होगी एल्यूमिनियम के साथ, M N three O four की रिएक्शन होगी, एम एन फ्री हो गया, और बी टू ओ थ्री की एल के साथ रिएक्शन हुई तो इसमें बोरॉन फ्री हो गया। इसी प्रकार से C R two O three plus A L की रिएक्शन कराने पर सी आर का एक्सट्रैक्शन हुआ। अब यदि कोई ऑक्साइड अपचयन के प्रति अत्यंत स्टेबल हो तो उनके क्लोराइड का धन विद्युतीय मेटल्स के साथ Reduction कराया जाता है। अब देखिए यहाँ T I C L four है, मैग्नीशियम के साथ रिएक्शन की, और ये आपका टेम्परेचर है one thousand to one thousand one hundred fifty degree Celsius है, तो यहाँ पर ये टी आई फ्री हो गया है। इसी प्रकार से T I C L four की अगर एन ए के साथ रिएक्शन कराते हैं तो यहाँ टी आई फ्री हो जाता है। इसी क्रम में आप देखेंगे कि जो सेल्फ Reduction है, जिसे स्व अपचयन कहते हैं, कई सल्फाइड अयस्क जिसमें आप उदाहरण के तौर पर ले सकते हैं P B S, C U S, S B two O three का क्या करते हैं, पहले एयर की प्रेजेंस में रोस्टिंग की जाती है, जिसमें क्या होगा, जो सल्फाइड का आंशिक रूप है से वो ऑक्साइड में चेंज हो जाएगा और फिर क्या होगा कि जो वायु है उसकी एब्सेंस में निस्तापन कराते हैं, जहां पर क्या होगा उसका सेल्फ Reduction होता है और मेटल फ्री हो जाती है। आप देखिए यहाँ पर सी यू एस है, एयर की प्रेजेंस में रोस्टिंग करवाई, C O plus C U S, और बाद में हमने क्या करा, एयर की एब्सेंस में इसका निस्तापन किया, तो ये सी यू आपकी फ्री हो गई, जो सी you metal है वो फ्री हो जाती है। इसी क्रम में आप देखें कि जो हाइड्रोजन द्वारा ऑक्साइडों का अपचयन है, reduction of oxide with hydrogen, तो यहाँ पर क्या होगा कि कुछ धात्विक ऑक्साइडों का अपचयन हाइड्रोजन द्वारा करवाया जाता है। उदाहरण के तौर पे देखें आप G E O two H two द्वारा अपचयन करवाया तो ये जी जर्मेनियम का निर्माण हो गया। इसी प्रकार से N H four M O O four plus H two के साथ रिएक्शन कराई तो ये मोलिब्डेनम का निर्माण हो रहा है, मोलिब्डेनम धातु का। तो इस हाइड्रोजन द्वारा ऑक्साइडों का अपचयन हुआ है और इस विधि के निम्न कारणों से अधिक उपयोग नहीं किया जाता है। हाइड्रोजन द्वारा ऑक्साइड की जो ऑक्साइडों का अपचयन की विधि है उसके कुछ कारण हैं जिसके कारण उसका ज़्यादा उपयोग नहीं किया जाता है। उसमें पहला कारण है कि हाई टेम्परेचर पर धातुएं हाइड्रोजन के साथ रिएक्शन करके धात्विक हाइड्राइड बनाती हैं, इसलिए इसका उपयोग नहीं किया जाता है। और वायु की ऑक्सीजन और हाइड्रोजन की क्रिया से क्या होता है, विस्फोट होने का खतरा भी बना रहता है, इसलिए इसका अधिक उपयोग नहीं किया जा सकता है। तीसरा मेथड है एक्सट्रैक्शन का इलेक्ट्रोलाइट Reduction. यहाँ पर क्या होगा, जो स्वयं इलेक्ट्रॉन से अधिक प्रबल अपचायक, तो क्या करेंगे, कोई हो ही नहीं सकता, स्वयं इलेक्ट्रॉन से अधिक प्रबल अपचायक तो कोई नहीं हो सकता। किसी भी आयनिक यौगिक का यदि विद्युत अपघटन कराया जाए तो कैथोड पर अपचयन होता है, और कैथोड पर अपचयन होता है तो क्या, क्या मुक्त होती है, मेटल मुक्त होती है। और इस मेथड द्वारा अत्यंत शुद्ध अवस्था में एलिमेंट्स को प्राप्त किया जा सकता है। लेकिन होता क्या है कि ये विधि विद्युत की बढ़ी हुई कीमतों के कारण कैसी, कैसी पड़ती है, हमें महंगी पड़ती है। और विद्युत अपघटन कितने प्रकार से संपन्न कराया जा सकता है, इसमें तीन प्रकार से संपन्न कराया जा सकता है। पहला है आपका जलीय विलयन में, इन एक्वस सॉल्यूशन में। इसमें क्या होगा कि यह विद्युत अपघटन की सस्ती और सुविधाजनक विधि है, लेकिन इस मेथड में उन तत्वों पर लागू नहीं किया जा सकता इस मेथड को जो जल के साथ क्रिया करते हैं। कॉपर तथा जिंक को उनके सल्फेटों के जलीय विलयन के विद्युत अपघटनों द्वारा प्राप्त किया जा सकता है। सेकंड विद्युत अपघटन के प्रकार में से है इन अदर सॉल्वेंट्स। यहाँ देखिए कहीं कहीं आपने देखा होगा कि किसी अजलीय विलायक का भी उपयोग किया जा सकता है। उदाहरण के तौर पे आप देखें फ्लोरीन के निर्माण में अजलीय एच एफ में के एच एफ टू के विलयन का विद्युत अपघटन करवाया जाता है। थर्ड है इनफ्यूज्ड मेल्ट्स, गलित अवस्था में जो तत्व जल के साथ क्रिया करते हैं उनके निर्माण में तत्व के आयनिक यौगिकों को पिघलाकर उच्च ताप पर उस गलित का विद्युत अपघटन करवाते हैं। उदाहरण के तौर पर देखें आप A L two O three और cryolite N A three L F six के गलित मिश्रण के विद्युत अपघटन द्वारा आप किसको प्राप्त कर सकते हो, एल्यूमिनियम को प्राप्त किया जाता है। बी है अगर थोड़े कैल्शियम क्लोराइड मिश्रित एन ए सी एल के गलित के विद्युत अपघटन द्वारा सोडियम एवं क्लोरीन का निर्माण भी किया जा सकता है। तो इस प्रकार से आपने देखा कि आपके जो मेटल्स हैं उनके एक्सट्रैक्शन की जो विधियां हैं उनमें से हमने डिफरेंट डिफरेंट विधियों के बारे में डिटेल से पढ़ा और उनमें डिटेल से पढ़ने के साथ साथ उनमें किस प्रकार से मेटल्स को अलग किया जा सकता है, क्या-क्या सिचुएशंस होती हैं, और सिचुएशंस के साथ साथ हमने देखा कि कई विधियों का ज़्यादा अधिक उपयोग नहीं किया जा सकता क्योंकि कुछ कारण होते हैं। कुछ कारण में जैसे हमने देखा हाइड्रोजन द्वारा ऑक्साइडों के अपचयन की विधि में कुछ कारण थे कि वायु की ऑक्सीजन व हाइड्रोजन की क्रिया से विस्फोट होने का खतरा होता है, इसलिए उसका ज़्यादा उपयोग नहीं किया जा सकता। और साथ ही था कि हाई टेम्परेचर पर जो मेटल्स होती हैं वो हाइड्रोजन के साथ रिएक्शन करके धात्विक हाइड्राइड भी बनाती हैं, इसलिए उसका ज़्यादा उपयोग नहीं किया जा सकता। साथ ही हमने सेल्फ Reduction मेथड को भी पढ़ा। उसमें पहले तो क्या कराते हैं हम, एयर की प्रेजेंस में रोस्टिंग करवाते हैं, then air की एब्सेंस में बाद में हम क्या करवाते हैं, निस्तापन करवाते हैं। तो इस प्रकार से हमने सेल्फ Reduction के बारे में भी डिस्कस किया। High temperature chemical reduction methods के भी बारे में हमने क्रम से अध्ययन किया। सबसे पहले कार्बन द्वारा अपचयन कैसे होता है, उसके बाद अन्य धातुओं द्वारा अपचयन कैसे होता है, और इसी का जो पार्ट था सेल्फ Reduction उसके बारे में हमने अभी बात की थी, उसका भी किया। Then इसी का हिस्सा है जो हाई टेम्परेचर केमिकल Reduction मेथड्स का, उसमें हाइड्रोजन द्वारा ऑक्साइडों का अपचयन किस प्रकार से होता है। और इसी के साथ हमने पढ़ा इलेक्ट्रोलाइट Reduction. इलेक्ट्रोलाइट Reduction में भी हमने देखा कि ये इसकी कीमतें विद्युत की बढ़ी हुई होने के कारण महंगी पड़ती हैं और इसके कुछ स्टेप्स हैं, तीन प्रकार से इसको संपन्न कराया जा सकता है। जलीय विलयन में भी करवा सकते हैं, अदर सॉल जलीय विलयन के अलावा हम अदर सॉल्वेंट्स में भी करवा सकते हैं और इसकी जो अवस्था है इन्फ्यूज्ड मेल्ट्स गलत अवस्था में भी विद्युत का अपचयन करवा सकते हैं। तो इस प्रकार से हम जो मेटल्स के Reduction एक्सट्रैक्शन तत्वों का किस प्रकार से एलिमेंट्स का एक्सट्रैक्शन करते हैं उनका हमने डिटेल से अध्ययन किया। Thank you.